नमस्कार, जय श्री महाकाल। मैं पंडित शेष नारायण आचार्य आप सभी को आने वाले सात तारीख को दूज का चंद्रमा दिखता है। इस चंद्रमा का यदि आप दर्शन करते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि की बरसात होती है। आप दूज का चंद्रमा यदि दर्शन करते हैं और किसी मंत्र के साथ आप स्नान ध्यान करके पूजा पाठ करके उनको दर्शन करते हैं तो आपके जीवन में अनेक प्रकार का सुख समृद्धि प्राप्त होता है। भगवान शिव उन पे प्रसन्न होते हैं और आपके यदि जन्मपत्र में कोई चंद्रमा नाम का दोष है, जो चंद्र ग्रह से मन स्थिर नहीं रहता, आपको गुस्सा बढ़ रहा होता है, आप किसी बात पर डिसीजन नहीं ले पाते हैं, अपने रिलेशन को सुदृढ़ नहीं कर पाते हैं, तो ये Chandra Darshan आप सफ़ेद फूल लेकर के, हाथ में फल लेकर के 108 बार नमः शिवाय मंत्र का जाप करके, 108 बार महामृत्युंजय मंत्र का जाप करके, 108 बार गायत्री मंत्र का जाप करके यदि आप इनका दर्शन करते हैं और चार बारी परिक्रमा करते हुए उनको नमन करते हैं तो आपका सभी पाप तो धुल ही जाता है, साथ में हर एक वस्तु में अच्छा फल प्राप्त होता है। आपको कुछ भी चीज आपको प्राप्त करना है तो उसमें आसानी से प्राप्त हो सकता है। आपके मन में शांति मिलेगा, आपके मन में सुख समृद्धि मिलेगा, आपका आत्मा सुदृढ़ रहेगा, आपके वातावरण शुद्ध हो जाएंगे। ऐसा भगवान शिव से, शिव के चर्चाओं में द्वितीय चंद्र का चर्चा हुआ है। तो जो लोग ये Chandra Darshan करते हैं उनको हर वस्तु आसानी से प्राप्त होता है। ऐसा भगवान शिव के द्वारा कई बार चर्चाओं में आता है। तो जो लोग इसको करते हैं उनको अलग लाभ की प्राप्ति होती है। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूलें। ओम शांति।